दिल्ली के बाहर स्टिफ कुटुब मिनार एक most visited place है ये दिल्ली की एक बहुत ही सुन्दर धार्मिक जगा है इसलामिक वस्तुओं के बहितरीन उधारनों में से एक है कुटुब मिनार कुटुब मिनार ये दुनिया की सबसे उची इट की इमारत है इसी कंस्रक करने के सबसे बड़ा कारण था एक प्रार्थना घर इसलामिक लोगों के लिए लेकिन रुको रुको अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस कर देना क्या आपको पता है कुटुब मिनार ये दुनिया की सबसे बड़ी इट की इमारत है इसकी उचाई बहात्तर दशम्लों पास मिटर और इसके अंदर 389 सीडिया है कुटुब मिनार का आधार 14.32 मिटर और उपर का व्याज 2.75 मिटर है कुटुब मिनार गिरा है कुछ इतिहासिक समारकों से जिसे मिला कर कहा जाता है कुटुब कॉंपलेक्स, जिन में आते हैं इरन पिलर ऑफ दिल्ली, कुवाट मॉस्क्यू, अली दर्वाजा, तॉम ऑफ इल्टुमिश, अली मिनार, तॉम ऑफ इमान जमीन, अलाव दिन मदरासा, और मेजर स्मित क्या आपको पता है कुटुब मिनार की उपर की मंजिल को फिरो सहत तुगलग द्वारा पुरन निर्मात सिया गया क्यूंकि वो बिजली से नश्ट हो गई इसकी फर्ष बाकी मिनार के फर्ष से अलग है क्यूंकि ये सपेद संग मरमर से बनी है 1974 से पहले आम आदमी को मिनार के उपर जाने की अनुमती थी लेकिन 4 डिसेंबर 1984 में कुछ इलक्त्रिक फेलिवर की बज़े से मिनार के अंदर बिजली चली गई जिससे भागम तोर मज गई और लगभग 45 दोग मारे गई तो 4 डिसेंबर 1984 के बाद उपर जान्या सरकार ने बंद कर दिया जो आइरन पिलर कुटूब पंपलेक्स में है वो लगभग 2000 साल से वहाँ पे बिना कोई जंग या रस से खड़ा है क्या आपको पता है जो मजजित कुटूब मिनार के पास है जिसे खुवाल उल इसलाम मजजित करते है वो भारत का पहला मजजित था अल्लाव दिन खिल जी का सपना था कि वो कुटूब मिनार से दुगना बढ़ा दूसरा मिनार बनाना चाता था जब अल्लाव दिन खिल जी की मोत हुई तब उस मिनार की उचाई लगभग 27 मिटर थी पर अलाव दिन खिल जी के मरने के बाद किसी ने भी उस मिनारिक्ता काम आगे नहीं बढ़ाया वो मिनार कुटुब मिनार और मज्जित के उत्तर मिस्ती थे आपको एफ जानकर कैसा लगा हमें कमेंट करें और मोर फैक्स के लिए हमारे चैनल मैजिकल फैक्स को सब्सक्राइब करें और प्लीज जादा से जादा शेयर करें